दोस्तों, जैसे जैसे market Recover होता हुआ दिखाई दे रहा है, वैसे वैसे market में कुछ mining projects के अंदर potential भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसलिए आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए mining project को लेकर, इसी के साथ ही साथ मैं आज complete कर्भाऊंगा वेनम का latest 13th NFT task, जिसके लिए आप लोग टेलीग्राम पर लगातार पूछ रहते हैं मुझसे, हलाकि मैंने उसका वीडियो टुटेर अकाउंट पर पहले ही शेयर कर दिया था, अगर आप मुझे टुटेर पर फॉलू कर रहे होंगे, तो बस आपका टास्क तो अब तक पूरा हो चुका होगा लेकिन कोई बात नहीं, जिन्होंने अभी तक पूरा नहीं किया है, वो घबराई नहीं, आज का पूरा वीडियो लार्श तक देखेगा, वीडियो को स्किप मत कीजेगा, आज आपका टास्क में पूरा करवा के ही जाओंगा, मस्कार दोस्तों, मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है The Financial Advisor, और मेरा गोल तो आप सभी को पताईए, आपकी Financial Growth और क्या देखेगा, चले, सबसे पहले चलते हैं Mining Project की तरफ, उसके बाद शुरू करेंगे Venom का टास्ट, दोस्तों, कुछ दिनों पहले मै अपके साथ में PXR Network Mining Application को शेर किया था, अब ठीक वैसा ही एक नया प्रोजेक्ट आया है, जिसका नाम है BNP Network, अब मैं इसके roadmap और बाकी के details के बारे में किसी और वीडियो में बताऊंगा, आज हम सिर्फ इसे फटा-फट से join कर लेते हैं, बाकी की चीज़ें हम बात में discuss करेंगे, ठीक है ना, जिसके लिए आपको description में दिये गए link पर click करना होगा, और वहां से आप पहुंच जाएंगी सीधा play store पर, play store पर आप देख सकते हैं, इसको आए हुए सिर्फ अभी 2 से 2.5 मही नहीं हुआ है, जबकि इस दोरान इसके downloads 10,000 प्लस दिखा रहा है, जो कि इनकी website को देख लेते हैं, जिसका interface काफी smooth feel हो रहा है, website पर इन्होंने बताया है कि इस साल के fourth quarter में officially ये अपने BNP coin को launch कर देंगे, उसके बाद 2024 के पहले quarter में ये अपना platform लेके आएंगे, जहां हम उन coins को use कर पाएंगे, then ये 2024 के ही second quarter में अपना खुद का wallet लेके आएंग जहां लोग इनके coin को stake, buy और sell भी कर पाएंगे, और इसके बाद 2024 के last quarter में ये सारे platform inter-sync हो जाएंगे, और सभी इनको utilize कर पाएंगे, तो ये मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया, चले, अब इसको download करके install भी कर लेते हैं, खाली देखने से बाद तो बनेगी नहीं न, ये install करने के बाद जब इसको आप open करेंगे, तो यहां आपको देखेगा कि ये एक AI project है, जो कि एक बड़ी बात है, क्योंकि market में अभी mining projects में सिर्फ कुछी projects हैं, जो AI की उपर अपना project run कर रहे हैं, या करने की बात करते हैं, खिर, अब हम click करेंगे sign in पर, जहां हमसे हमारी email id select करवाएगा, उसको select करते ही processing होगी और फिर आपसे referral code पूछा जाएगा, यहां आपको डालना है small b, small a, small e, 1, 5, जहां, b, a, e, 1, 5, यह आपको screen पर भी दिख रहा होगा, ठिक है, यह डालकर आप submit button पर click कर देना, और जिसके बाद आपको instant 5 BNP tokens मिल जाएंगे, नीचे आ आपको start mining का button मिलेगा, जिसको आपको simply click कर देना है, देहने के लिए थोड़ी हो button, click भी करना होगा, हो सकता है कि यहां आपको कोई add वगरा देखे, तो आप उसको cut कर देना, खैर, अब आपकी mining start हो जाएगी, जो आपको लगभभभ धाई token हर घंटे बना कर देगी, अब यह देखकर मुझे omega की याद आ गई, जब शुरू शुरू में लोगों को एक दिन में 50-50 token माइन करने का मौका मिलता, लेकिन जैसे जैसे users बढ़ते गए, वो mining speed भी कम होती गई, इसलिए दोस्तों आप भी इस बात का फायदा उठाएं और जल्दी से जल्दी इसको माइन करना शुरू कर दीजगा, हाला कि एक हफ़ते पहले तक इसमें हर घंटे लोगों को 5 token मिल रहे थे, लेकिन 50,000 users होने के बाद इसके प्रोग्राम के हिसाब से mining speed को आधहा कर दिया गया है, अब जिस दिन इसके 1,00,000 users हो जाएंगे, तो शायद August के पहले हफ़ते में जो की ह को ही जाएंगे, तब इसकी speed और भी आधी हो जाएगी, जो कि आज में आपको बता रहा हूँ, तो इन सबी चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, बाकी के updates में करता रहूंगा, अब इसकी profile में हम चेक कर लेते हैं कि KYC का option आ रहा है कि नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ, मैंने देहान दिया कि कुछ लोगों के document सही होने के बाद भी उनकी KYC में error आ रहा है, और फिर next lot तीन महीने के बाद का दिखा रहा है, इसलिए आपको अभी KYC नहीं करना है, मैं अगले हफ़ते में आपको एक वीडियो टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगा, कि KYC कैसे करनी है, उ कि सारा काम मुझ पर छोड़ दो, कल मैं एक और mining project लेके आने वाला हूँ, इसलिए active रहना हा, भूल मत चाना, चलो, अब ये दो बात हो गई mining project की, अब आहां जाते हैं हम Venom के task को, जो मैंने आपको कहा था कि मैं आपको complete करवाऊंगा, तब ही जाऊंगा, अब देखिए मै मैं आपको एक बात बता दूँ कि कुछ लोग battle street के बारे में पूछ रहे हैं कि सर battle street का refund आएगा या नहीं आएगा, और क्या हमें investment करना चाहिए या फिर नहीं, तो दोस्तों बहले एक बात को समझ लीजे clear, refund आएगा ये पका है, और वो BS tokens के जरीए ही refund भी कर रहे हैं, ले भी व्यक्ति नई investment मत करना जब तक कि आपको पुरानी investment वापस ना मिल जाए, दुबारा कुछ भी करने से पहले सोच समझ के करना, चले, अब बात करते हैं Venom के टास्की, इसके लिए चलेंगे सबसे पहले Venom.network यानि कि इसकी official website पर, वहाँ क्लिक करेंगे, start testnet पर, तो हम Venom का ये 13th NFT टास्क है, अगर आपका कोई टास्क अभी तक अधूरा है, तो आप टेलिग्राम या फिर नीचे comment में मुझसे पूँच सकते हैं, मेरी टीम आपकी पूरी help करेगी, उसको complete करने में, खेर, फिलाहल चलते हैं इसको complete करने के लिए, तो क्लिक करेंगे complete टास्क प अपना एक mail करना होगा, तो इसके लिए हमें इनके link पर क्लिक करना होगा, वहां से हम redirect हो जाएंगे इस page पर, जहां हमें Venom को select करना होगा, और इसके बाद हम होंगे इनकी official website पर जो की हूब भू आपको Gmail की तरह दिखाई देगी, अब आपको simply compose mail पर क्लिक करना होगा, और सबसे पहले टू वाले section में Venom का wallet address डाल देना है, जिस पर हम ये mail करेंगे, और हां ध्यान रहे, अपना wallet address मत डाल देना, और किसी और का भी नहीं डालना है, Venom का wallet address डालना है, खेर, आपकी असानी के लिए मैंने ये address Twitter account के tweet पर share कर दिया है, ठीक है, आप चाहो तो उसे copy कर के यहां paste कर सकते, इसी बहाने अगर Twitter account तक जाई रहे हो, तो मेरा Twitter account follow भी कर लेना, ताकि कुछ task के लिए YouTube की वीडियो का wait ना करना पड़े, और वो task का आपका समय पर पूरा भी हो जाए, अच्छी बात है ना, मेरा भी फायदा और आपका भी, खेर, अब wallet address डेने के बाद अब subject में जो चाहे आप वो लिख देना, और फिर message में भी जो चाहे आप लिख लेना आपकी मरजी है, और फिर send पे click कर देना, इसके बाद थोड़ी देर तक processing चलेगी और finally करीबन आद हे minute में, mail successfully send का notification आ जाएगा, या आते ही हम Venom की website पर आगे, इस task को check करेंगे, तो ये भी complete बताएगा, अब हमारे सामने mint NFT का option भी open हो जाएगा, जिसके बाद हम simply mint पर click करके, इसको mint कर लेंगे, और इस तरह से आपका ये task पूरा हो जाएगा, simple है, अब जो लोग नहीं जानते है, Venom Network क्या है, तो मैं आपको बता दूँ कि आने वाले time का बहुत ही बड़ा crypto platform ह जिसमें अभी task करने पर NFT मिल रही है, 13th NFT अभी तक मिल चुकी है, और बाकी कुछ और भी अभी बाकी है, जिन्रोंने अभी तक इसको join नहीं किया है, वो हमारी बाकी की दो वीडियो को देके इसको join कर सकते हैं, और हाँ मैं फिर से कह देता हूँ कि अगर किसी का कोई task रह है, तो वो टेलिग्राम, ट्विटर या फिर यूट्यूब पर कहीं भी मुझसे पूँच सकते हैं, टेंशन नहीं लेने का मैं बताऊंगा, तो दोस्तो ये थी आज की बड़ी अपडेट, अब मैं मिलूँगा आपसे कल नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए इस वीड